एक ऐसी अनोखी शादी जिसे आपने ना कभी सुना होगा ना कभी देखा होगा। उत्तर प्रदेश के कानपुर देहात में हुई एक शादी की खूब चर्चा हो रही है। भजन मंडली में काम करने वाले युवक और युवती ने भगवान की वेशभूषा में शादी रचाई। कानपुर में रहने वाले युवक और युवती ने कानपुर देहात के शिवली में जाकर शादी रचाई। नए रूप में शादी रचाने के प्रस्ताव पर पहले तो घर वाले ना नुकुर करते रहे, लेकिन बाद में उनकी बातें सुनकर मान गए। कानपुर नगर में रहने वाले युवक और युवती ने ऐसे अनोखे ढंग से शादी रचाई जिसके बारे में ना तो पहले कभी सुना होगा और ना ही कभी देखा होगा। कानपुर देहात के शिवली में अनोखी शादी लोगों में चर्चा का विषय बनी रही। शादी के बाद क्षत्रिय लोगों ने नवदंपति पर फूल भी बरसाए और नमन भी किया। कानपुर नगर के मंधना कस्बे में रहने वाले हिमांशु और आवास विकास कल्याणपुर में रहने वाली मानसी एक भजन मंडली में काम करते हैं। दोनों के बीच नजदीकियां बढ़ी और बात शादी तक पहुंच गई। दोनों के घर वाले भी शादी को तैयार हो गए। हिमांशु और मानसी ने घर वालों से इच्छा जताई कि वे शिव और पार्वती के रूप में ही विवाह करेंगे। हालांकि पहले तो घर वाले तैयार नहीं हुए, लेकिन उनकी बातें सुनकर वे भी मानने को मजबूर हो गए। घर वालों की माने तो हिमांशी और मानसी ने शिव पार्वती के रूप में शादी करने की इच्छा इसीलिए जताई कि दोनों ही भजन मंडली में शिव पार्वती का रूप रखकर अभिनय करते हैं। कानपुर देहात शिवली में होली पर परंपरागत शिव बारात का आयोजन होता है। इसमें हिमांशु और मानसी को भी बतौर कलाकार आमंत्रण किया गया। दोनों ने शिवली में शिव बारात के दौरान ही शादी करने का मन बना लिया। मंगलवार को शिव बारात कार्यक्रम में हिमांशु ने शिव और मानसी ने पार्वती का रूप रखा। रथ पर सवार होकर कपालेश्वर मंदिर से गाजे बाजे के साथ शिव बारात निकली। बारात में गण, भूत, प्रेत बनकर बाराती भी शामिल हुए और बारात जागेश्वर मंदिर पहुंची। यहाँ पर बड़े से कमल के बीच में हिमांशु और मानसी को बिठाया गया। यहाँ शिव पार्वती के रूप में दोनों ने एक दूसरे को जयमाला पहनाई। इसके बाद वेद मंत्र पढ़कर उनका विवाह संपन्न करवाया गया। इस अनोखी शादी में शामिल लोगों ने नवविवाहित जोड़े पर खूब फूल बरसाए और बम भोले नाम के जयकारे भी लगाए। हिमांशु और मानसी ने कहा कि वे बेहद खुश हैं और उन्होंने लोगों का धन्यवाद भी किया।
ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।